तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको ऐसे बल्लेबाज के बारे में बताऊंगा जिन्होंने टी ट्वेंटी में आज तक का सबसे बड़ा और सबसे ज़ोरदार रिकॉर्ड कायम किया है, जो कि है रिकॉर्ड की बहत्तर गेंदों पे 302 रनों का रिकॉर्ड, जो आज तक किसी ने नहीं बनाया। मैं आपको बता दूं कि जो दिल्ली के युवा खिलाड़ी Mohit Ahlawat है, T20 cricket के इतिहास में पहला तिहरा शतक जड़ दुनिया भर में सुर्खियां बटोर रहे हैं। उन्होंने राजधानी में खेले गए एक स्थानीय टूर्नामेंट में महज बहत्तर गेंदों में नाबाद 302 रन बनाए। मैं वहाँ बता दूं कि एक प्रीमियर लीग हो रही थी जिसका नाम था फ्रेंड्स प्रीमियर लीग, और उन्होंने फ्रेंड्स 11 के खिलाफ खेलते हुए माई 11 की तरफ से सॉरी मावी 11 की तरफ से खेलते हुए 21 साल के मोहित ने 302 रनों की अपनी इस नाबाद पारी में उन्होंने उनतालीस छक्के लगाए, 39 sixes और 14 चौके यानी कि 14 फोर्स की मदद से 290 रन जोड़े। उनकी इस धुआंधार बल्लेबाजी की वजह से उनकी टीम ने जो कि 20 ओवर में महज दो विकेट के नुकसान पर 419 रनों का विशाल स्कोर अपने विपक्षी के खिलाफ खड़ा कर पाई, जो अब तक का टी ट्वेंटी में सबसे बड़ा स्कोर है। मैं बता दूं कि उनकी इस पारी में टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड बुक में कई बदलाव कर दिए, जैसे उन्होंने टी ट्वेंटी इतिहास में सबसे बड़ा निजी स्कोर भी खड़ा किया। इससे पहले मैं बता दूं कि यह रिकॉर्ड कैरिबियाई बल्लेबाज क्रिस गेल के नाम था। गेल ने 2013 में आईपीएल टूर्नामेंट में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की तरफ से खेलते हुए 175 रन बनाए थे। हालांकि अहलावत ने इस रिकॉर्ड को रिकॉर्ड से तो गेल काफ़ी पीछे हैं, तो गेल की उस आतिशी की पारी की बदौलत उनकी टीम ने रिकॉर्ड फाइव विकेट पर दो सौ तिरसठ रन जोड़े थे, जो कि अहलावत की वजह से अब वो ख़त्म हो चुका है। अब मैं बता दूं कि जो टी ट्वेंटी मैच की किसी भी पारी में अधिकतम 21 छक्के लगे थे, और वहीं अगर पूरे मैच की बात करें तो अधिकतम 34 छक्कों का रिकॉर्ड था। हालांकि अहलावत ने अब खेल के अकेले 36 छक्के जड़ चुके हैं और हैरान करने वाला रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं। अपनी इस पारी के बारे में अहलावत जी कहते हैं कि मैंने शुरुआत से ही तेज़ खेलने का फ़ैसला किया था। मैच में पाँच ओवर बाकी रहने ही मैंने 200 रनों के करीब था, तो मैंने और तेज़ बल्लेबाजी शुरू कर दी और मैच में दो ओवर बचे रहते मैं 250 रनों पर पहुंच चुका था। उसके बाद मैंने अपने साथी से कहा कि मैं कोशिश करता हूं कि अगर 300 रन बना सकूं तो, और फिर अंतिम ओवर में मैंने 30 रन और जोड़े।
तो मोहित कहते हैं कि जो आईपीएल के लिए मैंने अपना नाम भेजा है, लेकिन मुझे नहीं पता कि मेरी यह पारी आईपीएल नीलामी में टीम मालिकों का ध्यान खींच पाएगी या नहीं। मैं आईपीएल में अपनी प्रतिभा को दिखाने का इंतज़ार कर रहा हूँ। उन्होंने अपने इंटरव्यू में इस इस बातों को बताया। और मैं आपको बता दूँ मोहित के बारे में कि मोहित इससे पहले डीडीसीए लीग में खेलते हुए एक सौ अट्ठावन रन जड़ चुके हैं। हालांकि वह 2016-17 के रणजी टीम में ज़्यादा कमाल नहीं कर पाए थे और जो कि टीम थी राजस्थान, विदर्भ और हरियाणा के खिलाफ तीन मैचों में महज चार, जीरो और एक रन ही बना पाए। तो फ्रेंड्स, उनकी ये काफ़ी अच्छी पारी थी। तो अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे उन्हें भी इनके बारे में पता चल सके और शायद वो इंस्पिरेट हो के वो शायद ट्वेंटी में लगभग चार सौ मार दें। तो फ्रेंड्स, आजकल कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। तो thank you friends, thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।